सुना ना आपने कितने क्रिस्पी बने हैं हमारे Golgappe. तो चलिए वापस से दिखाती हूँ एक बार।
Hello friends, I am Komal and welcome to my channel Komal Life.
क्या जानना नहीं चाहोगे आप इतने क्रिस्पी Golgappe बनाने की तरीका? तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मार्केट जैसे Golgappe, क्रिस्पी Golgappe, करारे Golgappe बनाने की टिप एंड ट्रिक्स। तो मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिए और मैं आज खोलूंगी सारे गोलगप्पों के राज, कैसे बनते हैं ये इतने क्रिस्पी। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ मैं बताऊंगी। तो इसके लिए मैं हम लेंगे दो बाउल सूजी, एक बाउल मैदा, यानी हमें टू इज़ टू वन का रेशियो रखना है। यहाँ मैंने थोड़ा सा गुनगुना पानी लिया है। अब हम इसका एक टाइट डो लगा लेंगे। जैसा डो हम पूड़ी के लिए तैयार करते हैं उससे भी थोड़ा सा टाइट हमें डो लगाना है। हमें थोड़ा कर करके इसमें पानी डालेंगे ताकि एक अच्छा डो, टाइट डो लग सके। अब हमने इस तीनों सूजी और मैदा डाल लिए हैं। अब मैं उसमें टेस्ट के अनुसार नमक डाल रही हूँ। यहाँ मैं चौथाई चम्मच नमक डाल रही हूँ क्योंकि जो Golgappe होते हैं उनमें ज़्यादा नमक की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि पानी और आलू इतना स्पाइसी होता है कि इनमें ज़्यादा नमक की ज़रूरत नहीं होती। अब मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करूँगी और एक टाइट डो रेडी कर लूँगी। हमें टाइट डो ही लगाना है, नहीं तो हमारे Golgappe क्रिस्पी नहीं बनेंगे। यहाँ मैं कोई भी baking soda and baking powder का यूज़ नहीं करूँगी। अगर फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके पास वाले बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि मेरे द्वारा डाली गई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आगे आने वाली वीडियो भी आप देख सकें। देखिए हमारा डो रेडी है। अब मैं एक गीला कपड़ा लूँगी और इसे पूरा कवर कर दूँगी ताकि हमारा डो सूखे नहीं, और इसे मैं तीस मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट करने दूंगी। तीस मिनट हो चुके हैं। चलिए हमारा डो चेक कर लेते हैं। तीस मिनट बाद ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा और अब हमें इसमें थोड़ी लोच लगाएंगे। आप जितना आटे में लोच लगाएंगे ना, Golgappe हमारे उतने ही अच्छे बनेंगे। तो जितनी आप आटे में लोच लगाने में मेहनत कर देंगे ना, Golgappe बनाने में बस, बस लोच लगाने की मेहनत है और किसी चीज़ की मेहनत नहीं है इसमें। अब मैंने उसमें से लोई तोड़ ली है। उस आटे की मैंने चार लोइयाँ बनाई थी, एक लोई मैंने ले ली है। अब हम काउंटर टॉप को थोड़ा सा चिकना कर लेंगे ताकि जो हमारी लोई है, जो हमारा आटा है वो चिपके नहीं और अच्छी तरह से बिल जाए। और हमें इसे एकदम पत, पतला बेलना है। आप जितना बेल सकते हैं ना पतला, उससे थोड़ा सा कम पतला बेल लीजिए। एकदम पापड़ भी नहीं बनाना हमको, तो पापड़ से थोड़ा सा मोटा रखना है, लेकिन हमें पतला बेलना है। मैं आपको दिखाऊंगी कि हमें कितना पतला बेलना है। देखिए, हमें इतना पतला बेलना है। टेढ़ा मेढ़ा बन रहा है हमारी जो बिल रहा है, इसकी बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। हम इसे कुकीज़ कटर से या फिर किसी डिब्बी के ढक्कन से इसे कट करेंगे। मैंने यहाँ पर एक डिब्बी का ढक्कन लिया है। जितना भी बड़ा आपको golgappa बनाना है उतना बड़ा आप डिब्बी का ढक्कन ले लीजिए। उसे आटे पे रखिए और प्रेस करिए अच्छी तरह से, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। आप चाहें तो ओवल शेप का भी ढक्कन ले सकते हैं, या फिर आप इस तरह से गोल कट कर लीजिए और इसे बाद में हम ओवल शेप का बना लेंगे, क्योंकि Golgappe जो होते हैं मोस्टली ओवल शेप के ही होते हैं और बाकी तो अपने ऊपर है, अपन कैसी भी शेप दे दें, अपने Golgappe हैं। देखिए बिल्कुल गोल कट चुका है। इस तरह से मैं सारे Golgappe निकाल, ये जो हमने काटे हैं उनको निकाल लूँगी, अलग कर लूँगी, और जो ये आटा निकला है अलग से, इसको हम बाद में वापस से बेल कर यूज़ कर लेंगे। अब मैं इस बेलन की मदद से थोड़ा इसे थोड़ा सा और बेल लूँगी ताकि ये ओवल आकार का इसका शेप आ जाए और ये थोड़े और अच्छे लगे दिखने में। इस तरह से बेल बेल कर हम एक गीले कपड़े पर इन्हें रखते जाएंगे। हमें एक गीले कपड़े पर रखना है। देखिए मैंने सारे बेल लिए हैं और मैंने इन्हें गीले कपड़े पर, यहाँ मैंने पिलो कवर यूज़ लिया है, पिलो कवर को मैंने गीला कर लिया है, उसके ऊपर मैंने ये बेले हुए Golgappe डाल दिए और इसे गीले कपड़े से ढक दिया है ताकि हमारे ये सूखे नहीं। अगर ये सूख जाएंगे तो हमारे Golgappe अच्छे नहीं बन पाएंगे। मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। मैं यहाँ सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल, कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो आप पसंद करते हैं। इसे एकदम हमें गरम करना है, बहुत तेज़ गरम करना है, जैसे हम भटूरों के लिए गरम करते हैं ना, एकदम उबलता हुआ तेल, ऐसा करना है, नहीं तो हमारे भटूरे ये सॉरी Golgappe फूलेंगे नहीं। देखिए मैंने इसमें golgappa डाल दिया और कैसे ये फूल चुका है। अब मैं इसमें वन बाय वन डाल दूंगी और इन्हें तलूंगी। इन्हें हमें गोल्डन करना है। अगर हम गोल्डन नहीं करेंगे तो हमारे Golgappe सॉफ्ट रह जाएंगे। तो हमें इन्हें एकदम गोल्डन करना है।
देखिए कितना गोल्डन करे हैं मैंने। इस तरह से हमें गोल्डन करना है और इस तरह से हम सारे Golgappe बनाकर रेडी कर लेंगे। और गैस की फ्लेम हमें हाई रखनी है। मैं फिर से बता रही हूँ, हमें जब ऑयल एकदम तेज़ गर्म होगा तभी हमें Golgappe डालने हैं ये, नहीं तो हमारे Golgappe नहीं फूलेंगे, क्रिस्पी नहीं बनेंगे। एकदम गर्म ऑयल में ही हमें इन्हें डालना है और दोनों तरफ से अच्छा सा गोल्डन होने पर ही में हमें इन्हें निकालना है बाहर। देखिए कितना गोल्डन हो चुका है। ऐसे हमें बनाना है और तभी हमें बाहर निकालना है। देखिए हमारे Golgappe कितने आराम से, कितने आराम से फूल रहे हैं बिना किसी मेहनत के। तो आटे में मेहनत कर लीजिए और फूले फूले Golgappe खाइए। देखिए हमारे Golgappe रेडी हैं। चलिए अब बनाते हैं पानी, गोलगप्पों का खट्टा मीठा पानी। तो इसके लिए मैंने लिया है एक जार, जिसमें मैं डाल रही हूँ एक इंच के लगभग अदरक, जिसे मैंने चॉप कर लिया है, रफली चॉप करके मैंने डाली है दो हरी मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो आप इसमें तीन से चार अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। यहाँ मैंने दो बाउल धनिया डाला है, एक बाउल मैंने पुदीना डाला है, यानी हमें टू इस टू वन का रेशियो रखना है। अब मैंने ऐड किया है इसमें हाफ गिलास पानी। अब इसे हम बंद कर देंगे और घुर घुर पीस लेंगे। देखिए मैंने पीस लिया है इसको। अब हम लेंगे एक बाउल और एंड एक छलनी और, और एक स्पून। इस पेस्ट को हम एक छलनी में डाल देंगे ताकि जो हमारे धनिए और पुदीने का जो पेस्ट है गाढ़ा जो बचेगा वो हमारी छलनी में ही रह जाएगा और जो पानी है वो जो उनका रस है वो बाउल में चला जाएगा। अच्छी तरह से प्रेस कर लेंगे ताकि सारा रस निकल जाए। अभी जो ये मिक्सचर है हम इसको फेंकेंगे नहीं, अभी हम इसको वापस से पीसेंगे। थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे इसमें, मैं इसे वापस पीसूंगी ताकि इसमें जो बाकी का बचा हुआ रस है वो निकल जाए। आधा गिलास पानी और ऐड कर दिया है मैंने। और चलिए वापस से पीस लेते हैं बीस से तीस सेकंड के लिए ओनली। अब हम इसे उसे भी हम छान लेंगे। और फ्रेंड्स अब जो ये निकलेगा पुदीने और धनिए का जिस जो मिक्सचर निकलेगा, अब इसमें कोई भी रस नहीं है, कुछ भी नहीं है। अब इसे आप फेंक दीजिए।
हमें अच्छी तरह से इसे दबाकर सारा रस निकाल लिया है। देखिए, हमारा जो पुदीने और धनिया है उसका रस रेडी है। अब हम इसमें ऐड किया है मैंने वन ग्लास वाटर। हमें यहाँ पर एक से डेढ़ लीटर, टोटल एक से डेढ़ लीटर इसमें पानी ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ ऐड की है वन फोर्थ स्पून नमक, वन स्पून चाट मसाला, चौथा स्पून काला नमक, पिंच ऑफ हींग। अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे ताकि जो नमक डाला है हमने, जो चाट मसाला डाला है और जो हींग डाला है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें बची हुई चीज़ें और ऐड करेंगे। हाफ स्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जीरा पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे छः बड़े चम्मच इमली की खट्टी मीठी चटनी। छः बड़े चम्मच लगभग आधी कटोरी के लगभग हो जाता है। अगर आपके पास इमली की खट्टी मीठी चटनी नहीं है तो आप इमली का पल्प भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास इमली का पल्प भी नहीं है तो आप कच्ची आमी यानी कच्ची जो कैरी होती है उसका भी पेस्ट बना के उसका जूस निकाल के वो भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ डेढ़ स्पून पाउडर शुगर। आप सिंपल शुगर भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास पाउडर शुगर नहीं है। अगर आपने इमली का पल्प ऐड किया है तो आपको इसमें थ्री स्पून शुगर ऐड करनी है, क्योंकि इमली के पल्प में शुगर नहीं होती है और इमली की चटनी में शुगर होती है। अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और, अगर आपके पास कच्ची आमी भी नहीं है तो आप क्या तो अमचूर या फिर नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आइस, जैसे हमारा थोड़ा ठंडा हो जाए। ठंडे पानी में ही मज़े आते हैं यार। यहाँ से मैंने आठ से दस आइस क्यूब ऐड करे हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बूंदी, जो रायते वाली बूंदी होती है, आपको जितनी पसंद है उतनी ऐड कीजिए। अब हम रेडी करेंगे हमारे गोलगप्पों में फिलिंग। तीन बड़े आलू लिए हैं, उन्हें अच्छी तरह से मैश कर लूँगी, हाथों से मैश कर लूँगी, इसलिए अपने हाथ अच्छी तरह से क्लीन कर लें। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चॉप अनियन। यहाँ मैंने एक बड़ी चॉप अनियन ऐड करी है। आप चाहें तो इसमें चने हुए, उबले हुए चने भी ऐड कर सकते हैं, उबले हुए मूंग भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च। चौथाई चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है।
हाफ़ स्पून मैं इसमें, टोटल हाफ़ स्पून मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक ऐड कीजिए और कोई इसमें हम मसाले ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हमारा जो पानी बना है उसमें सारे मसाले ऐड है, बहुत ज़्यादा मसाले उसमें ऐड कर चुके हैं और सब में अगर मसाले मसाले ऐड कर देंगे तो हमारा अच्छे टेस्ट नहीं आएगा गोलगप्पों में। एक बैलेंस होना चाहिए मसालों में भी। तो हमारी फीलिंग तैयार है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं खाना। तो देखिए कितने अच्छे बने हैं Golgappe मेरे। तो प्लीज़ आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए और बड़े ही टेस्टी बने हैं। अगर ट्राई करते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। देखिए चलो एक रेडी कर लेते हैं खाने के लिए। उसमें ऐड करेंगे पहले हमारा मसाला, थोड़ी सी चटनी, इमली की चटनी। और फ्रेंड्स चटनी की Recipe देखना चाहते हैं तो मैं जल्द ही अपने चैनल पर चटनी की Recipe अपलोड करूंगी। फ्रेंड्स हमारा Golgappa रेडी है। Okay friends, bye.